नमस्कार दोस्तों, मैं अमित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं kingcrof.com। जी हाँ, एक नई वैकेंसी सामने निकल कर आई है UPPCL से, Uttar Pradesh power corporation limited assistant accountant की। टोटल 33 वैकेंसीज है रिक्रूटमेंट ऑनलाइन फॉर्म 2020। तो इस फॉर्म को हम कैसे भरेंगे, इसके इंपॉर्टेंट लिंक्स, वेबसाइट और रजिस्ट्रेशन कैसे करेंगे, लॉगिन कैसे करेंगे, लास्ट डेट कब है, बिगनिंग डेट कब है, इसकी फीस कितनी है, इन सभी चीज़ों पे हम बात करेंगे। तो सबसे पहले आपको मैं बता दूं, इस सारी जानकारी के लिए आपको kingcrof.com website पर आना पड़ेगा, जिसका लिंक मैं वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल रखा हूं। आप क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली इस वेबसाइट पर आ जाएंगे, जहां पर ये पूरी इंफॉर्मेशन आपके साथ शेयर है सिलेबस के साथ। तो अब आइए देख लेते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन को प्रेस कर दें। इससे मुझे मोटिवेशन मिलेगा और आपको नोटिफिकेशन, नई नई अपडेटेड जॉब से नोटिफिकेशन मिलेगी। तो आइए शुरू करते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स के साथ। तो इस फॉर्म को भरने के लिए जो आपका बिगिनिंग डेट है, फॉर्म आप 9/9/2020 से आप फॉर्म भर सकते हो। लास्ट डेट 29/9/2020 है। लास्ट फीस जो डेट है, लास्ट डेट है फीस जमा करने की, वो भी उनतीस दो उनतीस नौ दो हज़ार बीस है। एग्जामिनेशन डेट जो है अक्टूबर लास्ट वीक में है। एडमिट कार्ड आपको अक्टूबर 2020 में मिल जाएगा। अगर मैं फीस की बात करूं, कितनी फीस कैटेगरी वाइज लगने वाली है, तो जनरल, जनरल ओबीसी को एक हज़ार रुपये देना पड़ेगा, एस सी एस टी वालों को सात सौ रुपये देना पड़ेगा। एग्जामिनेशन फीस थ्रू जो है कैसे आप जमा कर सकते हो फीस को, तो डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड और नेट बैंकिंग के थ्रू आप कर सकते हो, ई चालान के माध्यम से भी कर सकते हो। एलिजिबिलिटी, इस फॉर्म को भरने के लिए आपके पास क्या योग्यता होनी चाहिए? भारत में किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से वाणिज्य यानी कॉमर्स में बी कॉम की डिग्री आपके पास होनी चाहिए। अगर मैं एज की बात करूं तो 1/7/2020 से आपका एज काउंट होगा, तो उस हिसाब से आपकी मिनिमम एज 21 वर्ष और मैक्सिमम एज 40 वर्ष होना चाहिए। एज में जो रिलैक्सेशन होगा Uttar Pradesh power corporation limited के जो रूल है उसी के अकॉर्डिंग होगा। रूल कहाँ से मिलेगा? नोटिफिकेशन में, वो नोटिफिकेशन नीचे भी हम डाउनलोड करने का ऑप्शन आपको बता देंगे। वैकेंसी डिटेल, टोटल वैकेंसी 33 है। टाइटल अगर 33 वैकेंसी है तो कैटेगरी वाइज क्या देखने को मिलता है? ओबीसी को 21 पोस्ट है, एससी के लिए 11 पोस्ट है और एसटी के लिए 1 पोस्ट है। टोटल पोस्ट आप इस हिसाब से 33 हो जाता है। पोस्ट का क्या नाम है? असिस्टेंट अकाउंटेंट बैकलॉग। तो जनरल को 0 वैकेंसीज हैं, ओबीसी में 21 है, एससी में 11, एसटी में 1, total vacancy 33। Interested candidate must be read the notification before applying online form. Candidate form को भरने से पहले नोटिफिकेशन जरूर पढ़ें। मैं फिर से बोल रहा हूँ, नोटिफिकेशन कहाँ से मिलेगा तो आइए देख लेते हैं। इसका Important Link ये रहा। जी हाँ, इस वेबसाइट का, इस वैकेंसी की वेबसाइट का ऑफिशियल लिंक ये रहा।
तो इसका ऑनर मैं नहीं हूँ, जो भी इंफॉर्मेशन मैं दे रहा हूँ इसी वेबसाइट के माध्यम से दे रहा हूँ, जिसका नाम है U P E N E R G Y dot in. Vacancy का जो ऑफिशियल वेबसाइट है यही है, इसका ऑनर यही है, यही वेबसाइट है। तो पहला मैं फॉर्म दो तरीके से भरना बताऊंगा, इस वेबसाइट के माध्यम से, दूसरा इस लिंक के माध्यम से जो मैंने लिंक ऑलरेडी आपके साथ शेयर कर रखा है। तो आइए इसके ऊपर क्लिक कर देते हैं। जैसे ही मैंने क्लिक किया तो एक नया वेबसाइट ओपन होके आ जाएगा। ये पोर्टल है, तो ये यूपीएससी जो ये उत्तर प्रदेश पावर कॉरपोरेशन की ऑफिशियल वेबसाइट है, यहीं से मैं आपको फॉर्म भरना सिखाऊंगा, फॉर्म भरना बताऊंगा कैसे आपको फॉर्म भरना है। तो राइट हैंड साइड पर सबसे पहले आप जाइए, फॉर्म निकली कहाँ, इसका नोटिफिकेशन वगैरह, तो वैकेंसी एंड रिजल्ट्स के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे नया टैब ओपन होके आपकी स्क्रीन पर आ जाएगा। थोड़ा सा वेट करिए। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो सबसे टॉप पर ही देखिए सेकंड नंबर पर आपको देखने को मिल जाएगा बैकलॉग का ऑनलाइन फॉर्म है असिस्टेंट अकाउंटेंट का, ठीक है। तो आपको इसी के ऊपर व्यू और डाउनलोड के ऊपर ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप इस ऑप्शन पर पहुंच जाएंगे। अब इसी ऑप्शन से आपको सारे इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा कि लॉगिन कैसे करना है, रजिस्ट्रेशन करने का कैसे करना है और एडवर्टीजमेंट। तो एडवर्टीजमेंट में यहाँ पे देखिए डाउनलोड करके ऐसा एडवर्टीजमेंट दिया हुआ है, आपको इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप क्लिक करेंगे एक नया टैब ओपन हो जाएगा और ये रहा आपका नोटिफिकेशन, जो कि मैंने पीछे बताया सहायक लेखाकार है, असिस्टेंट असिस्टेंट अकाउंटेंट की इक्कीस ग्यारह टोटल पोस्ट आप अगर देखेंगे तो इक्कीस तैंतीस पोस्ट है, आई थिंक तैंतीस पोस्ट है यहाँ पर देखिए, ठीक है। तो अब आइए देख लेते हैं आगे इसमें इंपॉर्टेंट जो इंफॉर्मेशन है, जैसे आप यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो जरूर पढ़ें, वेतन कितनी होगी, इसके अकॉर्डिंग वेतन के क्या है, आपको क्या मिलने वाली है आफ्टर ज्वाइनिंग, ठीक है। इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं आयु, आयु सीमा क्या निर्धारित की गई है, वो सारी चीजें मैं आपको यहाँ पर बता चुका हूँ। आरक्षण किस हिसाब से मिलेगा वो पढ़ लीजिए, चयन की प्रक्रिया क्या होगी, लिखित परीक्षा क्या होगी, वो प्रथम भाग, इसके साथ आपका जो सिलेबस है, यहाँ पर सिलेबस ऑलरेडी दिया हुआ है, हालांकि सिलेबस का अलग से मैंने बना के शेयर कर रखा है मेरे ट्विटर अकाउंट पर, आप वहाँ पर जाके डाउनलोड कर सकते हैं। परीक्षा का स्थान क्या है, परीक्षा का स्थान लखनऊ, मेरठ, आगरा, वाराणसी शहरों में होगी। तो ये सारी चीज़ें हैं, यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कौन कौन से मतलब सेंटर, एग्जामिनेशन सेंटर होगा। अब आइए अगर फीस की बात करते हैं तो जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस वाले जितनी भी फीस है, सात सौ रुपये, हज़ार रुपये, दस रुपये, वो सारी चीज़ें यहाँ से आप पढ़ सकते हैं वेबसाइट के माध्यम से। हालांकि सारी चीज़ें मैं ऑलरेडी पहले से ही बता चुका हूँ, आप उसको पढ़ के अपडेट हो सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए, इसको भी मैंने पहले से बता देखा बता रखा है कि बिगनिंग डेट कब है, स्टार्टिंग डेट कब है, लास्ट डेट कब है, फॉर्म की फ़ी की लास्ट डेट कब है, ये सारी चीज़ें आप यहाँ से ले सकते हैं, देख सकते हैं। तो ये रहा कुल मिला के नोटिफिकेशन। तो मैं इसको बंद कर देता हूँ। ऑफिशियल वेबसाइट बता दिया, नोटिफिकेशन बता दिया। अब आइए देख लेते हैं रजिस्ट्रेशन। तो इसी को स्क्रॉल करेंगे और नीचे जाएंगे इट मीन्स कि ये जो वेबसाइट पे आप यहाँ पर व्यू डाउनलोड करेंगे तो उसी के यहाँ पर ऊपर अगर आप देखेंगे तो नोटिफिकेशन एडवर्टीजमेंट डाउनलोड कर सकते हैं। फिर स्क्रॉल करेंगे, स्क्रॉल करने के बाद I agree कर देंगे। दो चीज़ है, यहाँ पर स्टार्ट पे क्लिक करेंगे तो लॉगिन पे पहुंच जाएंगे, और ऑलरेडी, ऑलरेडी अगर आप रजिस्ट्रेशन पे करेंगे तो आप लॉगिन पे पहुंच जाएंगे। स्टार्ट पे क्लिक करेंगे तो फ्रेश रजिस्ट्रेशन करना होगा। अगर आपने फ्यूचर में कभी आपने यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कर रखा है तो नीचे ऑलरेडी लॉगिन पे क्लिक कर देंगे, और अगर पहली बार आप लॉगिन कर रहे हैं तो स्टार्ट पे। तो आइए पहली बार अगर फ्रेश करते हैं तो इसके ऊपर क्लिक करके देखते हैं पहले। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो कुछ नया ऐसे ओपन होके आ, आ जाएगा, जहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन करना है। इसे क्लोज कर देते हैं। क्लोज करने के बाद देखिए यहाँ पर आपका एप्लीकेशन आ गया। आपको सिलेक्ट करें, क्या है, असिस्टेंट अकाउंटेंट का। आप यहाँ पर सिलेक्ट कर ले, टोटल पोस्ट इक्कीस है, टोटल पोस्ट नहीं पोस्ट कोड इक्कीस है। उसके बाद आप अपने यहाँ पर पूरा नाम डालेंगे, आपको फुल नेम डालेंगे। देन आपको क्या करना है, अपना मोबाइल नंबर डालना है, कंफर्म मोबाइल नंबर डालना है, ईमेल आईडी डालना है, कंफर्म ईमेल आईडी डालना है। देन आपको ये कैप्चर कोड को नीचे डाल देंगे। देन आपको सबमिट बटन को क्लिक कर देना है। जैसे ही सबमिट बटन को क्लिक करेंगे तो एक ओटीपी जाएगा आपके मोबाइल नंबर पर और या फिर ईमेल आईडी पर। आप उस ओटीपी को यही वेबसाइट पर डालेंगे और आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा। आपको यूजर नेम एंड पासवर्ड आपका क्रिएट हो जाएगा। यूजर नेम पासवर्ड अगर जब आपको मिल जाएगा देन आपको फिर यहीं पर डाउनलोड पर जाना है और आपको यहाँ पर ऑलरेडी लॉग इसको प्रेस कर दीजिए। उसके बाद ऑलरेडी लॉगिन के ऊपर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर लॉगिन के ऑप्शन पर आप आ जाएंगे। उस यूजर नेम पासवर्ड को यहाँ पर डालेंगे, देन लॉगिन कर देंगे। उसके बाद आप अपने हाई स्कूल, इंटर, ग्रेजुएशन वगैरह जो भी किए हुए हैं और आपकी पासपोर्ट साइज की फ़ोटो, आपका थंबनेल, आपकी सारी इंफॉर्मेशन सब कुछ यहाँ पर डालने के बाद सबमिट कर देंगे। पेमेंट कर दीजिए। उसके बाद रिसिप्ट जो आपको मिलेगा उसे आप डाउनलोड करके रख लें। फिर फ्यूचर में जब भी इस पोर्टल पे आपको आना है, इसी पोस्टर पोर्टल पर आकर लॉगिन कर लें तो एडमिट कार्ड वगैरह आपको यहीं से सब मिल जाएगा, आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। इन केस कोई प्रॉब्लम होती है तो वीडियो के नीचे आप कमेंट करके मुझसे कंफर्म कर लेते हैं। एडमिट कार्ड वगैरह नहीं आता है तो कैसे मिलेगा, वो सारी चीज़ों के लिए आप मुझे ट्वीट कर देंगे तो मैं आपको गाइड कर दूंगा, चीज़ें बता दूंगा। नहीं तो मैं खुद ही डाउनलोड करके आपको व्हाट्सएप वगैरह या फिर मेरे टेलीग्राम ग्रुप पर ज्वाइन रहेंगे तो मैं टेलीग्राम कर दूंगा आपको। क्लियर है? तो मैं अब इसे बंद कर देता हूँ और अब यहाँ पर चलता हूँ, आपको दिखा देता हूँ इस वेबसाइट के माध्यम से जितनी भी चीज़ें थी मैंने आपको बता दिया कि यहाँ वेबसाइट के माध्यम से आपको फॉर्म वगैरह कैसे भरना है, लॉगिन कैसे करना है, रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, नोटिफिकेशन। अब यही सारी चीज़ें अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो जो मैंने शॉर्ट में दिया रीडायरेक्ट होने के लिए, तो अगर आपको यहाँ से नहीं करना है, वेबसाइट के माध्यम से नहीं समझ में आता तो ऑफिशियल वेबसाइट पे आप क्लिक कर देंगे तो वेबसाइट पर डायरेक्ट पहुँच जाएंगे कुछ इस तरीके से। अब मैं इसे बंद कर देता हूँ। अगर आपको नोटिफिकेशन डाउनलोड करना है वेबसाइट के माध्यम से आप नहीं कर पा रहे हैं तो आप यहाँ पर क्लिक कर दीजिए तो नोटिफिकेशन आप डायरेक्टली डाउनलोड हो जाएगा, आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं।
लॉगिन है, लॉगिन का ऑप्शन मैंने दे रखा है, दोनों लॉगिन के ऊपर मैं क्लिक कर देता हूं तो दोनों लॉगिन ही ओपन हो जाएगा। आप डायरेक्टली लॉगिन पर आप आ सकते हैं और अपना यूज़र नेम पासवर्ड डालकर लॉगिन कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन, फ्रेश रजिस्ट्रेशन करना है तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो फ्रेश रजिस्ट्रेशन के ऑप्शन पर आप रीडायरेक्ट हो जाएंगे और आप यहाँ पर रजिस्ट्रेशन बहुत ही अच्छे से कर सकते हैं। मैं इसे बंद कर देता हूँ, देखिए है ना, आप इसको बढ़ दें। तो कुल मिला के मैंने दोनों टाइप से बता दिया कि आपको कैसे फॉर्म भरना है। तो आपको जैसे फॉर्म भरना हो, जैसे आपको सरल लगे आप फॉर्म भर सकते हैं। यहाँ पर अगर आप देखेंगे सिलेबस, मैंने यहाँ पर सिलेबस शेयर कर रखा है, आप सिलेबस को डाउनलोड करके देख सकते हैं। कुछ ऐसे क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट आप या ये सिलेबस खुल जाएगा, आप अच्छे से रीड कर लेंगे सिलेबस में क्या आने वाला है क्या नहीं। इच्छुक अभ्यर्थी ऑनलाइन फॉर्म भरने से पहले एडवर्टीजमेंट जरूर पढ़े, वही है सारी चीज़ें। इसके अलावा नहीं समझ में आता तो info@kingcrof.com पर आप मुझे मेल कर सकते हैं। उसके बाद अगर नहीं क्लियर है फिर भी आप मुझे Facebook, Twitter, Instagram, LinkedIn पर आप मुझे फॉलो कर लीजिए और वहाँ पर ट्वीट वगैरह करेंगे, मैं सारी चीज़ें दे दूंगा। Facebook का मेरा ग्रुप है, उसे आप ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ से बात कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप पर आप जाएंगे और किंग क्रॉफ्ट, देखिए मैंने लिंक शेयर कर रखा है, और किंग क्रॉफ्ट जाकर सर्च करेंगे टेलीग्राम पर तो मेरा ग्रुप मिल जाएगा। आप वहाँ से ज्वाइन करके मुझसे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से फ्री ऑफ कॉस्ट अपना फॉर्म भरवा सकते हैं। और मेरे बारे में अधिक जानकारी चाहिए तो अबाउट चेक कर लें। वैसे मेरा नाम अमित कुमार सिंह है। तो I think ये वीडियो आपको समझ में आ गई होगी। अगर चीज़ें क्लियर हैं, सब कुछ क्लियर है, तो आप मुझे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो मिलते हैं किसी नई वीडियो में किसी नए अपडेट के साथ, किसी नई जॉब के साथ या फिर किसी टेक वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye and good night.